हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने समर स्पेशल तीन रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो इन्हें बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। सबसे पहले हम फालूदा सेब बनाएँगे। ये मैंने सबसे बारीक वाली जाली लगाई है, इससे हम फालूदा सेब बनाएँगे। ये सबसे पहले तैयारी करके रख लेंगे। इसके चारों तरफ हम एक हैंकी लगा लेंगे और इसे हम किसी धागे से या फिर रबर बैंड से बांध देंगे, जिससे कि फालूदा सेब बनाते टाइम हाथ ना जलें। ये सारी तैयारी पहले से कर लेंगे। अब यहाँ पर एक बाउल में एक कप कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट कुछ भी ले लेंगे, जो भी आपके पास हो। दो छोटी चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे। अब इसमें हम सबसे पहले थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे। एक कप एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करते रहेंगे और चलाते रहेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल भी गुठली नहीं होनी चाहिए। अभी मैं बाकी का भी इसी में पलट दूंगी। एक कप और डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें हम आइस क्यूब डाल देंगे या फिर बिल्कुल चिल्ड पानी डालेंगे। अब इसमें मैंने सादा पानी डाला है, इसे हम पहले से भर के रख देंगे। अब हम एक नॉन स्टिक का पैन लेंगे और जो हमने घोल तैयार किया था इसे डाल देंगे। जितना हमने अरारोट लिया था उससे डबल पानी इसमें ऐड किया है और दो चम्मच इसमें हमने चीनी डाली है। एक कप कॉर्नफ्लोर लिया था। अब इसे हम हाई फ्लेम से लगातार चलाते हुए पकाएंगे और जल्दी जल्दी चलाएंगे, जिससे कि गुठलियाँ ना पड़े। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और बहुत जल्दी पकने लगता है। इसे बिल्कुल तली तक चारों तरफ से चलाते हुए पकाएंगे हाई फ्लेम से। अब ये जैसे जैसे गर्म हो रहा है वैसे वैसे ये थिक होने लगा है।
यहाँ पर और जल्दी जल्दी चलाना है और चारों तरफ से इकट्ठा करते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे और तली तक चलाते रहेंगे। ये बहुत जल्दी बैटर बनकर तैयार हो जाता है और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाता है। अब इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब यहाँ पर हम गैस बंद कर देंगे और चम्मच से हम सेब बनाने वाली मशीन में भरेंगे। इसे हम बिल्कुल फिल कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से भर लेंगे। बिल्कुल अंदर तक भर लेंगे अच्छे से। अब ये बिल्कुल भर गया है। बाकी के बैटर को हम ढक के रख देंगे। अब मशीन को भी बंद कर देंगे और ठंडे पानी के अंदर हम इसके सेब तैयार कर लेंगे। गोल गोल घुमाते रहेंगे, थोड़ा ऊपर से ही बनाएंगे और गोल गोल चलाते रहेंगे। यहाँ पर बिल्कुल ठंडा पानी की ज़रूरत होती है। अब ये एक बार के बन गए हैं, बाकी के भी हम इसी तरह से बैटर भर लेंगे। फिर से इसे फिर से पूरा फिल कर लेंगे, फिर से बनाएंगे। दो से तीन बार में ये सारे बनकर तैयार हो जाते हैं। हमारे यहाँ पर ये तीन बार में बनेंगे। अब ये मैं दूसरी बार के बना रही हूँ। तीसरी बार के भी इसी तरह से बना के इसी में मिक्स कर देंगे। ये सेब हमारे बहुत अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं, एकदम लंबे लंबे। इसे हम चार से पाँच दिन तक फ्रीज में रख के भी खा सकते हैं और जब मन हो तब इसका हम फालूदा आइसक्रीम के साथ सर्व कर सकते हैं या रबड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब ये हमारे सारे फालूदा सेब बनकर तैयार हो गए हैं। इसे मैं फ्रीज में रख दूंगी। अब इसे हम सर्व करेंगे। यहाँ पर मैंने रबड़ी बनाई हुई है, ये घर की रबड़ी है। थोड़ी थोड़ी सी हम पहले ग्लास में डालेंगे। अगर आपको रबड़ी की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। रबड़ी के बाद हम ऊपर से फालूदा सेब डालेंगे थोड़े थोड़े से।
इसके बाद हम आइसक्रीम डालेंगे। यहाँ पर मैंने मार्केट वाली आइसक्रीम ली है, आप चाहें तो घर की भी बना सकते हैं। थोड़ी थोड़ी सी मैंने यहाँ पर पहले केसर कुल्फ़ी डाली है, इसके बाद स्ट्रॉबेरी कुल्फ़ी डाली है। जो भी चाहें आप वो आइसक्रीम इसके साथ यूज़ कर सकते हैं, किसी भी आइसक्रीम के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंगो आइसक्रीम भी डाल सकते हैं। हम फिर से थोड़ी थोड़ी सी रबड़ी डालेंगे। इसके बाद फिर से फलूदा डालेंगे। एक बार फिर से थोड़े थोड़े से फलूदे डालेंगे। ये मैं Rabri falooda with ice cream के साथ बना रही हूँ। आप चाहें तो इसमें फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं। इसके ऊपर फिर से मैंने थोड़ी सी स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम रखी है, एक एक स्कूप, और ऊपर से थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा सिरप डाला है, रोज़ सिरप। अब इसके ऊपर एक बार फिर से केसर कुल्फ़ी रखेंगे, केसर पिस्ता कुल्फ़ी, मैंगो कुल्फ़ी भी यूज़ कर सकते हैं। ऊपर से थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे। यहाँ पर मैंने काजू और किशमिश डाली हैं। थोड़ा सा ऊपर से फिर से रोज़ सिरप डाला है। अब ये हमारा Rabri Falooda बनकर तैयार हो गया है विद आइसक्रीम। ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसके बाद हम Cold Coffee बनाएंगे। Cold Coffee बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम जितने भी ग्लास बनानी है हमें कॉफ़ी, उतने ग्लासों में हम चॉकलेट सिरप डालेंगे, हर्शी सिरप, और चारों तरफ थोड़ा-थोड़ा डालकर इसे हम फ्रीज़र में रख देंगे। जब तक Cold Coffee तैयार होती है तब तक ये सेट हो जाएगा गिलास। सभी गिलासों में इसी तरह से हम चॉकलेट सिरप डालेंगे। अब मैं इन्हें फ्रीज़ में रख दूंगी। मिक्सी के जार में हम पाँच चम्मच कॉफ़ी पाउडर डालेंगे, क्योंकि हम पाँच गिलास बना रहे हैं। एक गिलास के लिए एक चम्मच डालेंगे। थोड़ा सा चॉकलेट पाउडर डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच चॉकलेट पाउडर डाल रही हूँ।
ये ऑप्शनल है डालना। अब यहाँ पर हम चीनी डालेंगे। आप चीनी कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। पाँच गिलास के हिसाब से मैं इसमें दस चम्मच चीनी ऐड करूँगी, एक गिलास में दो चम्मच के हिसाब से। अगर आप थोड़ा कम ज़्यादा पीना पसंद करते हैं तो उसके हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। दो आइस क्यूब डालेंगे और वन से टू टेबल स्पून ठंडा दूध डालेंगे। अब इसे हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। अब इसका कलर चेंज हो गया और चीनी भी बहुत अच्छे से पिस गई है। इसके बाद हम बारीक कुटी हुई आइस डालेंगे और ठंडा दूध डालेंगे। अब इसे हम फिर से ग्राइंड कर लेंगे। अब ये बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गई है, मिक्स हो गई है। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून मलाई डाली है, ये घर वाली मलाई है, इसकी जगह फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने दो चम्मच घर वाली मलाई डाली है। अब इसे हम सर्व करेंगे। बिल्कुल झाग वाली कॉफ़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। अब हम इसे ग्लासों में सर्व कर लेंगे। कोई भी मेहमान आ जाए या कभी भी हमारा ठंडा पीने का मन हो, इसे हम झटपट से बना सकते हैं। अभी हमारी झाग वाली Cold Coffee बनकर तैयार हो गई है। ऊपर से हम थोड़ा सा हर्शी सिरप और डाल सकते हैं, चॉकलेट सिरप, या फिर जो चॉकलेट पाउडर था वो भी डाल सकते हैं। अभी हमारी समर स्पेशल तीनों रेसिपी बनकर तैयार हो गई हैं। Thank you.